नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं Jharkhand board class ninth exam 2022 class ninth math set A Jharkhand board के लिए विषय गणित है। समय एक घंटा तीस मिनट रहता है और पूर्णांक चालीस यानी चालीस। सभी प्रश्न अनिवार्य है। इसमें प्रश्नों की कुल संख्या चालीस होती है। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है। दोस्तों, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। ये सेट ए है। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन द्विघात बहुपद है? आपको बताना है कि द्विघात बहुपद कौन है। तो दोस्तों, द्विघात बहुपद वही होता है जो इस A x square B x plus C के फॉर्म में हो। तो यहाँ हम देख रहे हैं हमारा क्या है, y plus y square plus four जो है द्विघात बहुपद के फॉर्म में है, तो हमारा आंसर हो गया। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन है आपका three x square minus x minus four. देखिए, गुणनखंड जब निकालना होता है, three x square minus x minus four है, तो थ्री एक्स स्क्वायर और फोर में मल्टीप्लाई करेंगे तो होगा माइनस बारह, तो माइनस बारह का फैक्टर होगा माइनस चार गुणे तीन। यहाँ पे हम लिखेंगे अब three x square minus four x plus three x minus four. तो यहाँ पे थ्री एक्स कॉमन लेंगे तो हो जाएगा एक्स प्लस वन, फिर एक्स प्लस वन को एक बार और लिखेंगे, एक्स प्लस वन तो इधर हो जाएगा माइनस फोर, तो three x minus four plus one. तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा एक्स प्लस वन और थ्री एक्स माइनस फोर, तो ये हमारा गुणनखंड हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, थ्री प्लस रूट थ्री गुणे three minus root three, A plus B और क्या होता है ए माइनस बी, फार्मूला होता है A square minus B square. तो इसी पर ये हमारा सवाल है, तो हो जाएगा हमारा थ्री के स्क्वायर माइनस रूट थ्री के स्क्वायर, तो तीन थ्री का नौ और रूट है इस पे तो थ्री हो जाएगा तो इक्वल टू छः, तो हमारा आंसर हो जाएगा छः। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न है हमारा x square minus two x शून्यक है। तो देखिए x square minus two x बराबर ज़ीरो, एक्स कॉमन करेंगे तो होगा एक्स माइनस टू बराबर ज़ीरो ज़ीरो। तो एक्स माइनस दो है तो बराबर ज़ीरो, तो एक्स बराबर दो आ जाएगा और एक्स बराबर ज़ीरो आ जाएगा तो दो ज़ीरो, तो हमारा आंसर हो जाएगा दो ज़ीरो। अगला सवाल है हमारा, एक्स अक्ष से किसी बिंदु की दूरी को क्या कहते हैं? एक्स अक्ष से दोस्तों ये हमारा एक्स अक्ष है और ये एक्स डैश है, ये वाई होता है और वाई डैश, और ये मूल बिंदु के नियामक ज़ीरो ज़ीरो होता है। एक्स अक्ष से किसी बिंदु की दूरी क्या होती है? एक्स अक्ष पर हो और किसी बिंदु की दूरी तो क्या कहलाता है? तो भुज कहलाता है। हमारा आंसर हो जाएगा भुज। तो दोस्तों हमारा जो सवाल है वो एक्स अक्ष से किसी बिंदु की दूरी का है। तो आपका जो है मान लीजिए यहाँ कोई बिंदु है यहाँ पर और ये एक्स अक्ष है, तो ये हमारा क्या कहलाएगा? कोटि कहलाएगा। हमारा आंसर हो जाएगा कोटि। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, प्रथम प्रथम पांच प्राकृत संख्याओं का माध्य क्या होगा? प्रथम पांच प्राकृत संख्याओं का माध्य बताना है। तो प्राकृत संख्या होता है एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। इस तरह से प्राकृत संख्या हमारा होता है। तो हमको लेना कितना है? पांच प्राकृत संख्या लेना है, तो पाँच ही हमको लेना है यहाँ पे। तो माध्य निकालने का फॉर्मूला होता है सभी प्रेक्षणों का योग बटा संख्या। तो लिखेंगे एक जोड़ दो जोड़ तीन जोड़ चार जोड़ पाँच बटा कितना? पाँच। तो हो जाएगा पंद्रह बटा पाँच, कटा देंगे तो कितना आएगा? तीन। तो हमारा आंसर हो जाएगा तीन। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है एक्स माइनस फाइव के शून्यक है, तो x minus five equal to zero, तो एक्स इक्वल टू फाइव, क्योंकि इधर माइनस है तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा? प्लस में, तो हमारा आंसर हो जाएगा फाइव। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है x plus y equal to four, x plus y equal to four है। यदि हम यहाँ पे लिखते हैं x equal to four minus y, y को दूसरे तरफ भेज दिए तो चिन्ह बदल जाता है। देखिए x का मान यदि हम वन रखते हैं वन, तो y का मान अगर निकालना हो तो इधर माइनस आ जाएगा, या आप y का मान तीन रखते हैं तीन, तो चार माइनस तीन तो क्या आएगा हमारा x का मान एक आएगा। तो ये हमारा सही आ रहा है, लेकिन वही आप y का मान एक रखते हैं तो x का मान चार आएगा, नहीं आएगा। Y का मान जीरो रखेंगे तो क्या आपका x का मान जीरो आएगा, नहीं आएगा। इसलिए हमारा जो सही आंसर होगा x इक्वल टू वन और y के मान थ्री, ये सही होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, देखिए अगला प्रश्न क्या है, आंकड़ों का माध्य ज्ञात करें। इस आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना है। हमारे पास क्या है, दो सभी प्रेक्षणों का योग बटा संख्या होता है फॉर्मूला माध्य निकालने का। तो दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस जीरो प्लस एक प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार प्लस तीन, और फिर इसको गिनती कर लेंगे कि कितना है। तो गिनती करेंगे तो ये हमारा दस है और इसको जोड़ना है। जब आप इसको जोड़ेंगे तो देखेंगे कि आएगा आपका अट्ठाईस अब बटा दस, तो हो जाएगा दो दशमलव आठ। तो हमारा आंसर हो जाएगा दो दशमलव आठ। बढ़ते हैं अगले प्रश्न के तरफ। अगला प्रश्न है वाई अक्ष। वाई अक्ष पर एक बिंदु के निर्देशांक होते हैं। वाई अक्ष पर एक बिंदु के निर्देशांक होते हैं, ये आपको बताना है। तो देखिए यहाँ एक्स है और ये एक्स डैश है और ये वाई वाई डैश है। वाई अक्ष पर एक बिंदु के निर्देशांक क्या होंगे, वाई अक्ष पर बात किया जा रहा है तो यहाँ पे वाई अक्ष पर क्या होता है आपका, एक्स का मान जीरो होता है। एक्स का मान जो है जीरो होगा यहाँ पे और वाई हो जाएगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा जीरो वाई। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा जीरो वाई। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा एक्स बराबर चार वाई। क्या है, एक्स बराबर चार वाई है। तो एक्स वाई का मान क्या रखेंगे कि एक्स के बराबर हो जाए। देखिए अगर आप वाई का मान चार लेते हैं, चार तो चार चौका सोलह आ जाएगा, तो सोलह नहीं है, ये गलत हो जाएगा। वाई का मान यदि हम एक रखते हैं तो वाई एक्स का मान क्या आएगा, चार। तो ये हमारा सही आंसर होगा। वाई बराबर एक तो एक्स का मान क्या आएगा, चार आएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है। तो आप जानते हैं पी बटा क्यू के रूप में हो तो परिमेय संख्या कहलाता है, जहाँ Q not equal to zero हो। ये आपका रूट में है, ये भी रूट में है और ये भी रूट में है। तो एक बटा दो क्या हो जाएगा, एक बटा दो जो है हमारा परिमेय संख्या है, तो एक बटा दो हमारा आंसर हो जाएगा।